दिल्ली NCR समेट पूरे उतरभारत में गर्मी ने हाकार मचा रखा है रविवार को दिल्ली NCR में पारा 45 डिग्री से उपर पहुँच गया वहीं सोमवार को भी कुछ ऐसे ही आसार नजर आ रहे हैं सुबसाद बजे से ही चटक धूब और गर्म हवाओं ने लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल कर दिया है सबता का पहला वर्किंग डे होने के बाद भी सोमवार को सड़को पर काफी कम वाहन दिखाए दिये वहीं बसों में भी रोज के मुकाबले भीड कम थी कुछ दुनों पहले बारश की फुहारों ने दिल्ली का मौसम सुहावना कर दिया था लेकिन शनिवार को अचानक गर्मी बढ़ी और तापमान 44 डिग्री तक पहुँच गया वीकेंड पर बाहर जाने का प्लान बना रहे लोगों को चिलचिलाती गर्मी ने घरों में ही रहने को मजबूर कर दिया दिल्ली NCR में शनिवार को दन में सड़कों पर नजर आने वाला ट्राफिक बिलकुल भी नजर नहीं आया मौसम विभाग की माने तो सोमवार को भी तापमान 45 डिग्री तक पहुँचेगा यही नहीं यह सिलसिला आने वाले कुछ दुनों तक जारी रहने का आनुमान है मौसम विभाग के मताबक राजस्थान और केंडरिय पाकिस्तान की ओर से इस शेत्र में चल रही पश्चिम दक्षन पश्चिमी हवाओं के गारण अगले कुछ दिन पारा और उपर चड़ेगा और लोगों को भीशन गर्मी से जूज ना होगा यही नहीं आने वाले कुछ दुनों तक बारश के बिलकुल भी आसार नहीं है NMF News के रपोर्ट